नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का Shikshapravah में। दोस्तों, मैं करुणा लेकर के आई हूँ इस वीडियो में कैसे पाएँ नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा मार्क्स गणित की परीक्षा में। तो बेटा, वो सभी विद्यार्थी, कक्षा 10 के सभी विद्यार्थी जो अभी मैथ्स की परीक्षा देने वाले हैं, वो किस तरीके से अपने मैथ्स का आ, पेपर सॉल्व करें कि उनको नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा मार्क्स मिल सके। तो वो चीज़ें जानने से पहले स्टेप बाय स्टेप वो आ, मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले बेटा अगर आप Shikshapravah पर नए हैं और आपने अभी तक भी Shikshapravah को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा Shikshapravah को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आप रह सकें अपडेट CBSE की हर गाइडलाइन से। इसके अलावा आपको Shikshapravah पर देखने मिलेंगी मार्किंग स्कीम, आपकी हर एग्जाम की आंसर की, model test paper, sample paper और भी बहुत कुछ। तो बेटा वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, यूज़फुल लगे तो मेरी वीडियो को भी लाइक ज़रूर कर देना। शुरू करते हैं। CBSE कक्षा दसवीं की गणित की टर्म टू परीक्षा 5 मई 2022 को आयोजित की जाएगी। इस बार परीक्षा में सिर्फ सब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे। इस तरह से ऑब्जेक्टिव पैटर्न से सब्जेक्टिव पैटर्न में बदलाव विद्यार्थियों के लिए बेहतर अंक प्राप्ति के रास्ते में कठिनाई पैदा कर सकता है। इस कठिनाई को दूर करने तथा परीक्षा की तैयारी को आसान बनाने के लिए कुछ महत्वपूर्ण टिप्स मैं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आई हूँ। एक्सपर्ट्स द्वारा सुझाए गए इन आसान तथा बेहद प्रभावी टिप्स की मदद से आप अपने CBSE class tenth term two के एग्ज़ाम में ला सकते हैं नब्बे प्रतिशत से अधिक अंक। जिसके लिए सबसे पहला पॉइंट है कि नवीनतम सिलेबस, पेपर पैटर्न और मार्किंग स्कीम को बेटा आपको बहुत अच्छे से समझना है। तो आपका मार्किंग स्कीम और पेपर पैटर्न मैं दोनों ही अपलोड कर दूंगी अपने चैनल पर, जहां पर आप देख सकते हैं आपका मैथ्स का पैटर्न पे, पेपर पैटर्न क्या है और मार्किंग स्कीम क्या दी गई है। तो अपने गणित सिलेबस को रिवाइज करते समय नवीनतम यानी कि बिल्कुल नए पेपर पैटर्न और मार्किंग स्कीम के साथ टर्म टू परीक्षा के लिए निर्धारित गणित के सभी विषयों पर एक नज़र डालें। CBSE मार्किंग स्कीम के अनुसार ही रिवीजन करें, जिससे कि आपको किस टॉपिक को कितना पढ़ना है उसका अनुमान लग सके। सेकंड है NCERT के सभी सॉल्व और अनसॉल्व प्रश्न जरूर हल करें। देखो बेटा, ये हर कोई आपसे कहता होगा कि NCERT आपको बहुत अच्छे से करनी है, चाहे वो सॉल्व है चाहे वो अभ्यास प्रश्नावली है। केवल नियमित अभ्यास ही आपको गणित में निपुण बना सकता है। सभी अध्यापक छात्रों को NCERT की किताबों से प्रश्नों का अभ्यास करने की सलाह देते हैं। NCERT में दिए गए प्रश्न CBSE बोर्ड परीक्षा के लिए भी अत्यधिक महत्व रखते हैं। परीक्षा में पूछे जाने वाले सभी प्रकार के प्रश्नों को आसानी से हल करने के लिए NCERT के प्रश्नों को आपको बार-बार हल करना है।
बेहतर होगा कि आप मध्यम प्रकार के प्रश्नों से शुरुआत करें, मतलब ऐसे क्वेश्चंस उठाएँ जो ना तो हार्ड हैं और ना इजी हैं, मतलब मीडियम लेवल का आपको क्वेश्चन मतलब न्यूमेरिकल उठाना है और उसको सॉल्व करना है। और उसके बाद फिर आपको कठिन यानी कि हार्ड और फिर सुपर हार्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ना है। पॉइंट नंबर थ्री, प्रश्नों के उत्तर देने के लिए स्टेप वाइज विधि आपको समझनी है। CBSE term to की जो परीक्षा है 2022 में सब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे, तो बहुत ज़्यादा आवश्यक है कि आप प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए, न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए स्टेप वाइज टेक्निक को समझ लें। गणित में प्रत्येक सही स्टेप के लिए अंक आपको पहले ही दिए जाते हैं। अगर आपके ऊपर के स्टेप सही हैं, नीचे कुछ गलती हो जाती है तो आपको ऊपर के स्टेप पर मार्क्स मिल जाते हैं। अगर आप सभी स्टेप को बहुत अच्छे से कर लेते हैं तो गणित एक ऐसा विषय है जो आपको पूरे अंक देता है, दिलाता है। तो आंसर न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए स्टेप वाइज विधि को समझना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आपको इस चीज़ को समझने के लिए CBSE सैंपल पेपर के साथ जो मार्किंग स्कीम जारी की गई है उसकी आप मदद ले सकते हैं। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मार्किंग स्कीम की जो वीडियो है उसका लिंक भी दे दूंगी। फोर पॉइंट है, केस स्टडी पर आधारित प्रश्नों का अभ्यास करें। CBSE कक्षा टेंथ मैथ्स टर्म टू परीक्षा 2022 में आपको केस स्टडी पर भी आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे और आप सभी को ये चीज़ें पता होंगी, इसलिए आपको इन प्रश्नों को हल करने के सही तरीके के बारे में पता होना चाहिए। सभी चैप्टर्स के केस स्टडी प्रश्नों का अभ्यास करें, लेकिन कौन से चैप्टर पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है वो है arithmetic progression, surface areas and volumes और सम एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री। ठीक है, ये जो चैप्टर है इन पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है। पॉइंट फाइव, CBSE सैंपल पेपर को जरूर हल करें। तो CBSE के सैंपल पेपर प्रश्नों की कठिनाई स्तर को समझने और सेल्फ एवैल्यूएशन का सबसे बेहतरीन तरीका है, क्योंकि बोर्ड परीक्षा में बोर्ड प्रश्न पत्र का पैटर्न सैंपल पेपर के आधार पर रखा जाता है। सैंपल पेपर को दो घंटे में हल करने की कोशिश आपको करनी है, जिससे कि आपका जो एग्ज़ाम पेपर है वो छूटे ना और समय सीमा के रहते रहते ही आप पूरा पेपर जो है सॉल्व कर लें। ठीक है, इसके साथ आप ये भी अनुभव करेंगे कि जैसे जैसे आप पेपर सॉल्व करेंगे आप अपनी कमियों में सुधार लाते जाएंगे। पॉइंट नंबर सिक्स, क्या कहते हैं एक्सपर्ट्स कि सभी महत्वपूर्ण फॉर्मूले एक पेज पर नोट करें व उनका नियमित अध्ययन करें। तो मैथ्स की रिवीजन अगर आप कर रहे हो या मैथ्स का एग्ज़ाम देने अगर आप जा रहे हो तो ये सबसे पहला पॉइंट है कि आपको अपने सभी महत्वपूर्ण फॉर्मूले एक पेपर पर लिखना है और उसको बार बार कुछ कुछ दिन के अंतराल पे देखते जाना है, याद करते जाना है, जिससे कि क्या होता है, अगर हम कोई क्वेश्चन वहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं तो अगर हम सिर्फ वहाँ पर फॉर्मूला भी पुट कर देते हैं तो भी हमें मार्क्स मिल जाते हैं अगर हमने फॉर्मूला सही लिखा है तो। और अगर हमें फॉर्मूला याद है तो फिर तो न्यूमेरिकल सॉल्व करने में उतना झंझट ही नहीं होता है। गणित में आप सही उत्तर तक तभी पहुँच सकते हैं जब आप सही फॉर्मूले यूज़ करें, सही कॉन्सेप्ट का प्रयोग करें। कभी-कभी परीक्षा के दौरान फॉर्मूले याद करने में कठिनाई हो सकती है। इसके लिए ज़रूरी है कि आप सभी फॉर्मूले और थ्योरम को चैप्टर वाइज लिस्ट बना करके अपने पास रख लें और बार-बार उसका रिवाइज करते रहें। सातवां पॉइंट और बिल्कुल लास्ट पॉइंट, दोस्तों के साथ मिलके गणित का आपको अभ्यास करना है। यानी कि मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी सॉल्व करेंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा। थ्योरेटिकल सब्जेक्ट हमको अकेले में पढ़ने में मज़ा आता है और उसको हम जल्दी कवर कर सकते हैं, लेकिन मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो दोस्तों के साथ हमें जल्दी समझ आता है। ये बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली तरीका है। ग्रुप में गणित के प्रश्नों का अभ्यास करने से सभी दोस्त एक दूसरे का उत्साह बढ़ाने और कुछ विषयों में एक दूसरे की मदद करने का मौका मिलता है। इसके अलावा दोस्तों के साथ अध्ययन करने से आपका उत्साह बढ़ता है, जो आपको दूसरों की तुलना में बेहतर प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित करता है। इस प्रकार छात्रों पर गणित के विषय में बेहतरीन प्रदर्शन करने के लिए सकारात्मक दबाव बना रहता है। चैप्टर वाइज प्रश्नों का अभ्यास आपको करना है और गलतियों को जांचने के लिए अपने दोस्तों के साथ क्रॉस चेक करना है अपने न्यूमेरिकल को। तो बेटा ये थे बहुत सिंपल सेवन स्टेप। अगर आप इन सेवन स्टेप की मदद से अपने गणित के पेपर की, मैथ्स के पेपर की तैयारी करते हैं तो मैं गारंटी देती हूँ कि आप 90% से ज़्यादा मार्क्स अपने गणित के एग्ज़ाम में लेकर के आ सकते हैं। दोस्तों आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें, वीडियो को लाइक भी कर दें और हाँ, शिक्षा प्रवाह को भी सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक भी शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है। बेटा बेल आइकन को भी प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना।